हमारा आज का टॉपिक है जनसंचार का मानव जीवन पर प्रभाव। जैसा कि आपको पता ही होगा, जनसंचार के माध्यमों के अंतर्गत टेलीविज़न, समाचार पत्र, रेडियो, फ़िल्म तथा कंप्यूटर आदि आते हैं और इन सभी माध्यमों ने विश्व की समस्त मानव जाति के जीवन शैली को प्रभावित कर दिया है। जैसा कि आपको पता है, शिक्षा ने ही विज्ञान को जन्म दिया और विज्ञान ने जनसंचार के इन साधनों को जन्म दिया। जनसंचार के साधन यानी कि समाचार पत्र, रेडियो, दूरदर्शन, ये सभी विज्ञान के प्रचार प्रसार के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। जनसंचार के अर्थ की बात करें तो जैसे कि हमें पता है, सूचना को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाना ही जनसंचार का अर्थ है। यानी कि हमारी जो भी इंफॉर्मेशन है वो हम एक स्थान से दूसरे स्थान तक लोगों तक बहुत ही आसानी से पहुंचा सकते हैं और ये काम बहुत तेज़ी से हम लोग जनसंचार के माध्यमों के ज़रिए कर सकते हैं। जनसंचार के माध्यमों के कुछ मानव जीवन पर फ़ायदे हैं तो इसके कुछ नुकसान भी हैं। अब हम बात करते हैं अपने इस टॉपिक जनसंचार का मानव जीवन पर प्रभाव। जनसंचार का मानव जीवन पर प्रभाव को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें सबसे पहला है सकारात्मक प्रभाव और दूसरा है नकारात्मक प्रभाव। सबसे पहले हम बात करते हैं जनसंचार का मानव जीवन पर सकारात्मक प्रभाव। इसमें सबसे फर्स्ट है media संचार के विभिन्न तरीकों को जन्म देता है। यह बातचीत के लिए उपकरणों पर भी लागू होता है। लोगों के बीच संपर्क और संवाद स्थापित करने के लिए संचार उपकरणों का इस्तेमाल किया जा रहा है। सेकंड है इसमें, इससे लोगों को सेहत, धर्म और अध्यात्म की जानकारी प्राप्त होती है। यानी कि हम लोग media के माध्यम से टेलीविज़न, मोबाइल फ़ोन, समाचार पत्र, कंप्यूटर आदि के माध्यम से लोगों को सेहत, धर्म और अध्यात्म की जानकारी दे सकते हैं या फिर हम प्राप्त कर सकते हैं। इससे लोग टिकट की बुकिंग और बिल के भुगतान के लिए भी जनसंचार माध्यम का प्रयोग करते हैं। फोर्थ है इसमें, यह लोगों को शिक्षित करता है। लोग टेलीविज़न और रेडियो कार्यक्रमों के माध्यम से स्वास्थ्य समस्याओं, पर्यावरण संरक्षण और अन्य विषयों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। अर्थात लोग टेलीविज़न, रेडियो इनके माध्यम से स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ, पर्यावरण संरक्षण और अन्य विषयों के बारे में पूरी नॉलेज ले सकते हैं। बहुत कम समय में नागरिकों को नवीनतम जानकारी मिल सकती है। अर्थात कोई भी नई जानकारी है वो लोगों तक बहुत ही तेज़ी से हम लोग पहुँचा सकते हैं। इसमें दूरी बाधा नहीं बनती है। सिक्स्थ है इसमें, समाचार पत्रों के माध्यम से लोगों को हर दिन नई जानकारी मिलती है।
इससे सभी को वर्तमान घटनाओं के बारे में जानकारी प्राप्त होती है। अर्थात वर्तमान में क्या घटना घटी है, इसके बारे में लोगों को तुरंत जानकारी समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविज़न और मोबाइल फ़ोन के ज़रिए प्राप्त होती है। सेवन्थ है इसमें लोग media के माध्यम से अपनी गुप्त प्रतिभा को सामने लाते हैं। अर्थात लोग अपने अभिनय, कॉमेडी और गायन जैसे कौशल को प्रदर्शन करते हैं, जिससे लोगों को उनके छिपे टैलेंट के बारे में पता चलता है। एट्थ है, बच्चों में जागरूकता बढ़ रही है। क्विज प्रोग्राम, जानवरों से जुड़े प्रोग्राम वगैरह से बच्चे बहुत कुछ जानने लगे हैं। नाइन्थ है, रेडियो उपयोगी है क्योंकि इससे व्यक्ति संक्षिप्त समाचार प्राप्त कर सकता है। अर्थात रेडियो के माध्यम से व्यक्ति को स्पष्ट समाचार प्राप्त होता है और मोबाइल फ़ोन व अन्य माध्यमों से लोग वहाँ तक पहुँच सकते हैं। टेंथ इसमें टेलीविज़न, अखबार के माध्यम से रिपोर्टर द्वारा भ्रष्टाचार पर काबू करने में सहायता हुई है। अर्थात जहाँ पर भ्रष्टाचार होता है वहाँ पर रिपोर्टर तुरंत पहुँच जाते हैं और वो वहाँ पर अपने media के माध्यम से वहाँ की रिपोर्ट लोगों तक पहुँचाते हैं, जिससे इसमें भ्रष्टाचार पर भी काबू किया जा सकता है। इलेवेंथ है, विभिन्न पार्टियाँ अपना प्रचार संचार के माध्यम से करती है। जैसा कि आपने देखा होगा, चुनाव के दौरान लोग अपना प्रचार सोशल media के ज़रिए लोगों तक करते हैं। सोशल media प्रचार प्रसार में भी अपनी अहम भूमिका निभाता है। इसमें लास्ट है, media के माध्यम से सरकारी कामकाज में निगरानी रखी जा रही है। अब हम बात करते हैं जनसंचार माध्यम का मानव जीवन पर नकारात्मक प्रभाव। फर्स्ट है इसमें, यह व्यक्तिवाद को बढ़ावा देता है। वेबसाइट और टीवी देखने में लोग बहुत ज़्यादा समय बर्बाद करते हैं। अक्सर आपने देखा होगा लोग टेलीविज़न, मोबाइल फ़ोन और वेबसाइट पर घंटों घंटों काम करते हैं, जिससे वे अपने परिवार के सदस्य को टाइम नहीं दे पाते और इससे उनके दोस्तों, रिश्तेदारों और पड़ोसियों के साथ सामाजिक संबंधों पर असर पड़ता है। सेकंड है, समाज में सोशल media के ज़रिए हिंसा और अश्लीलता को बढ़ावा मिल रहा है। अर्थात सोशल media में लोग काफ़ी ऐसे ऐप का यूज़ करके लोगों तक अपनी निजी ज़िंदगी की वीडियो शेयर करते हैं, जिसके ज़रिए इससे समाज में गलत प्रभाव भी पड़ रहा है और इससे अश्लीलता को बढ़ावा भी मिल रहा है। थर्ड है, media द्वारा उन मुद्दों को उछाला जाता है जो ताकतवर वर्गों के हित से जुड़े हैं। अर्थात जो पैसों वाले लोग हैं उनके हित में जो मुद्दे हैं उनको तो media उछालती है, लेकिन जो सामान्य वर्ग और कमज़ोर वर्ग हैं उनसे जुड़े जो आवश्यक मुद्दे होते हैं, जो ज़रूरी मुद्दे होते हैं, उनको media द्वारा दबा दिया जाता है। फोर्थ है, पूंजीपति लोग अपने स्वामित्व में कई अखबार या टेलीविज़न चैनल चलाते हैं और वो अपने फ़ायदे के लिए समाचार को प्रभावित करते हैं। फिफ्थ है, media में कुछ सामग्री बच्चों के लिए उपयुक्त नहीं है। बच्चों की कुछ चीज़ों तक पहुँच को प्रतिबंधित करना कठिन हो सकता है।
अर्थात कुछ चीज़ें media में ऐसी भी हैं जो बच्चों को देखना ज़रूरी नहीं है, बच्चों के लिए उपयुक्त नहीं है, लेकिन बच्चे उन्हें फिर भी देखते हैं। तो आगे भविष्य में इसे बच्चों तक पहुंचने से रोकना बहुत कठिन हो जाएगा। सिक्स्थ है, पत्र पत्रिकाएँ भौगोलिक दृष्टि से सीमित हैं। सेवन्थ है, टीवी और रेडियो पर बढ़ते विज्ञापनों के कारण उनकी रुचि कम हो गई है। एट्थ है, इंटरनेट के ज़रिए लोगों में धोखाधड़ी, चोरी और हैकिंग की समस्याएं काफ़ी हद तक बढ़ चुकी हैं। नाइन्थ है, कभी-कभी जनसंचार के माध्यमों से अफवाहें फैल जाती हैं। जैसा कि आपने देखा होगा न्यूज़पेपर में या फिर कभी टेलीविज़न पर ऐसी ऐसी न्यूज़ आती है जिसको सुनकर लोग डर जाते हैं। जैसे कि बम विस्फोट की झूठी खबर से लोगों में भय का माहौल बन जाता है और लोग डर जाते हैं। तो कभी-कभी जनसंचार के माध्यम लोगों तक अफवाहें भी फैला देते हैं। लास्ट है इसमें, कभी-कभी जनसंचार के माध्यम आपसी मतभेद का कारण भी बन जाते हैं। धन्यवाद। हमारा आज का टॉपिक यहीं पर ख़त्म होता है। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।